So hey guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम हमारी FLAMINGO BOOK का चैप्टर नंबर 3 पढ़ेंगे, जिसका नाम है DEEP WATER। इस चैप्टर को लिखते वक्त हमारे राइटर को कुछ ऐसा फील हो रहा था। हमारी स्टोरी के राइटर हैं William Douglas. उनका जन्म 1898 में यूएस में हुआ था। तो यार पोएट के बारे में इतना बहुत है, बाकी अगर तुम्हें पोएट के बारे में और पढ़ना है तो यार तुम बुक से पोएट के बारे में और पढ़ सकते हो। तो यार इस स्टोरी की समरी से पहले हम इस स्टोरी का इंट्रो देख लेते हैं। ये चैप्टर हमारे पोएट की लिखी हुई book of man and mountain से लिया गया है। इस चैप्टर में किसी चीज़ को लेकर हमारे अंदर के डर पे कैसे काबू पाना है वो दिखाया गया है। इस स्टोरी में राइटर ने पानी के डर के साथ का स्ट्रगल दिखाया है। तो यार ये कोई अनन्या पांडे वाला स्ट्रगल तो था नहीं। स्टोरी में आगे हम जानेंगे कि पानी को लेकर राइटर के मन में डर कैसे आया और उसने उस डर से छुटकारा कैसे पाया और आगे उनकी लाइफ में क्या कुछ चेंजेस आते हैं। तो यार बस अब इंट्रो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अब हम स्टोरी की समरी को स्टार्ट करते हैं। हमारे राइटर की एज 10 से 11 साल थी। तब हमारे राइटर स्विमिंग सीखने का फैसला लेते हैं। वो वाई एम सी ए के पूल पे चुनाव करते हैं। वो पूल कम गहरे साइड में 3 फीट और गहरे साइड में 9 फीट गहरा था। विलियम को 4 साल की ही उम्र में पानी को लेकर डर उसके मन में बैठ गया था। उसका डर तब शुरू हुआ था जब उसके पिताजी कैलिफोर्निया के समुद्र के किनारे ले गए थे उसको। वो वहाँ पे खड़ा था, अचानक से एक लहर आती है और उसे गिरा देती है, जिससे वो सांस नहीं ले पाता है थोड़ी देर के लिए। उस दिन से उसके मन में पानी को लेकर डर बन गया था। एक दिन विलियम वाई एम सी ए में जाता है। पूल पर कोई नहीं था। वो अकेले पूल में जाने से डर रहा था, इसलिए वो पूल के किनारे बैठ जाता है और किसी के आने का वेट करने लगता है। थोड़ी देर में एक उसकी उम्र से ज़्यादा एज का एक लड़का आता है। उसकी एज थी 18 साल। वो शरीर से हट्टा कट्टा था। वो विलियम के पास आता है और पीछे से धक्का दे देता है उसको, जिससे विलियम पूल के अंदर गिर जाता है। विलियम बैठने की पोजीशन में पूल के नीचे तक जाता रहता है। वो नीचे की ओर जाते हुए सोचता है, अगर उसके पैर पूल के ग्राउंड को टच करते हैं तो वो एक बड़ी सी छलांग मारेगा, जिससे वो पूल के ऊपरी सतह पर आ जाएगा। फिर वो वहाँ से धीरे-धीरे तैरते हुए किनारे तक चला जाएगा। पूल के नीचे की सतह तक जाने का रास्ता बहुत लंबा था। वो 9 फीट की गहराई विलियम को 90 फीट जितनी लग रही थी। जब उसके पैर पूल के ग्राउंड को टच करते हैं तो विलियम अपनी पूरी ताकत लगाता है और ऊपर की तरह तरफ छलांग लगाता है। जैसे ही ऐसा करता है वो धीरे-धीरे वो ऊपर की तरफ आने लगता है।
जब वो अपनी आँख खोलता है तो पानी का रंग उसे कुछ हल्के पीले कलर सा दिखाई देता है। विलियम घबराने लगता है, उसे डर भी लग रहा था। वो अपने हाथ पैर चलाना शुरू कर देता है। वो अपने पैरों को सतह पे लाने की पूरी कोशिश करता है। ऐसा लग रहा था जैसे उसके पैर पैरालाइज हो गए हों। उसे ऐसा फील हो रहा था जैसे कोई चीज़ उसे नीचे की तरफ खींचने की कोशिश कर रही हो। विलियम पहली बार में सतह पे आने पे फेल हो जाता है, तो वो दूसरी बार सतह पे आने की पूरी कोशिश करता है। दूसरी बार जब विलियम पूल के नीचे की ओर जा रहा था तो उसके सांस फूलने शुरू हो जाती है और उसके लंग्स में दर्द होना शुरू हो जाता है। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बस अब बेहोश होने वाला है वो। लेकिन फिर उसके मन में एक प्लान आता है। जैसे जैसे वो नीचे की तरफ जा रहा था, एक भयानक डर उसे जकड़े जा रहा था। उसकी शरीर कांपना लग जाती है। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसकी बॉडी पैरालाइज हो गई हो। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कना शुरू हो जाता है। उसका पैर जैसे ही पूल की टाइल से टच होता है, वो अपनी पूरी ताकत के साथ ऊपर की तरफ कूदता है। वो पूरी कोशिश करता है ऊपर की तरफ आने की। वो अभी भी पानी के अंदर था। वो फिर से कांपने लगता है। वो मदद के लिए अपनी माँ को पुकारता है। जैसे यार बच्चे बचपन में छोटे होते हैं, उनको कोई मार देता है या तो किसी चीज़ से उन्हें अगर डर लगता है तो यार वो अपनी माँ को बुलाते हैं। जैसे ही उसका चेहरा पानी से बाहर आता है, उसे लाइट्स दिखती हैं। वो सांस लेने की पूरी कोशिश करता है, पर उसके मुंह में सिर्फ पानी आता है। थोड़ी देर में सारी कोशिश बंद हो जाती है। उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो दूसरी दुनिया में आ गया है और उसकी डेथ हो गई हो। जब वो अपनी आंखें खोलता है तो वो पूल से बाहर था और बार-बार उल्टियाँ किए जा रहा था। जिस लड़के ने उसे पूल के अंदर धक्का दिया था वो उसके पास खड़ा था। वो लड़का विलियम से बोलता है, मैं तो बस शरारत कर रहा था। तो यार ये सुनते ही पोएट बोलता है, उस दिन के बाद से विलियम कभी पूल में नहीं गया। वो पानी से दूर रहने लगा। उसे अपने इस डर को दूर करने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। विलियम अपने डर पे काबू पाने का फैसला लेता है और अक्टूबर से एक ट्रेनर से स्विमिंग सीखना शुरू कर देता है। वो हफ्ते में पाँच दिन और डेली एक घंटे प्रैक्टिस करता था। ट्रेनर ने विलियम को एक बेल्ट पहनाता है जो एक रस्सी से जुड़ी हुई थी और ट्रेनर दूसरी तरफ से रस्सी को पकड़े रखा था। वो इस तरह से हमेशा प्रैक्टिस करते। विलियम जब पानी में जाता तो उसे फिर से वही डर सताने लगता। वो अपने इस डर पर काबू पाने के लिए तीन महीनों तक प्रैक्टिस करता है। अप्रैल में ट्रेनर विलियम से बोलता है कि वो अब अकेले तैरने के लिए तैयार हैं। वो अकेले में पूल में तैरना शुरू कर देता है। वो ऐसा जुलाई तक करता है। अब भी उसके मन में कुछ डर बचा हुआ था।
एक दिन विलियम न्यू हेमिस्फायर में लेक वेंट्सवर्थ गया और ट्रिक्स आइलैंड पर से तैरना शुरू किया और लेक के पार स्टैम्प एक्ट आइलैंड तक गया। जब वो लेक के बीच में था उसे फिर से वही डर सताने लगा था। वो सिर्फ गहरा पानी और काला पानी देख ही पा रहा था, लेकिन वो अपने डर का सामना करता है और तैरता रहता है। वो टाइटन, जो एक अमेरिका का शहर है, कॉनरेड मिडोज घास के मैदान से कॉनरेड क्रीक ट्रेल से होते हुए मिडो ग्लेशियर तक पहुंच जाता है। वो लेक के पार तैर कर गया और वापस आया। लास्ट में उसे फील होता है कि अब उसे पानी से डर नहीं लगता। इन सारे अनुभव से विलियम के जीवन में बहुत कुछ फ़र्क पड़ता है। तो यार बाकी इस स्टोरी के क्वेश्चन आंसर मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यार मुझे उम्मीद है तुम सब अच्छे से पढ़ाई करोगे और अच्छे से मेहनत करोगे। तो यार मिलते हैं तुम सबसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।